क्याई हो आप साब आई हो पाप लोग ठीक होंगे आज मैं आपको बताऊंगे कि अगर आपके चेहरे पर बिल्कुल भी गिलो नहीं है आप साधी में जाना चाहते हो लेकिन पारलर जाने के लिए और फेसेल कराने के लिए आपके पास टाइम नहीं है तो मैं आज आपको दो step बताऊंगी एक आपको scrub करना है और एक आपको करना है मतलब face pack लगाना है इन दोनों से ही आप देखोगे कि आपकी skin पर तुरंत glow आएगा एक ही बार यूज करना एक ही बार में आप इसका फर्क मेंसुस करोगे तो इसके लिए मैंने आपको ज़्यादा कुछ समान भी नहीं बताया है कि आपके लिए impossible हो ऐसा कुछ भी नहीं है तो चलिए बढ़ते हैं आगे उससे पहले अगर आप फर्स्टाइब मेरे चैनल पर आयो हो तो मेरे चैनल को कर लेना सब्सक्राइब साइड में जो बैल आइकोन होता उसको ज़रू क्लिक करना जिससे में कोई वीडियो डालना सबसे पहले आप देख पाओ वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक और सेर करना बिल्कुल भी न भूलना आप सब लोग मुझे इंस्ट्राग्राम पे भी फॉलो कर लेना और मेरी आईडि है नेच्रोल हुजा12 ठीक है तो अब मैं बताती हूँ कि सबसे पहले जो हमें स्क्रब करना है उसके लिए हमें क्या चाहिए देखिए स्क्रब करने के लिए सबसे पहले आपको लेना एक खाली बॉल सॉरी मैं यहाँ पे इसको मेल्ट करके लाए थी उसके बाद भी यह देखिए किस तरीके से जम गया यह है कोकोनट ओईल आपको लेना है मतला कोकोनट ओईल ठीक है आपको लेना है जो हम यहेर में यूज करते हो वह लागा आपको नहीं लेना है ठीके तो यह प्ला आप ले चकते हो इसको डाले दिखेंड़ा पानी पानी का लाग रिचा है कनी है दिखिए यहाँ पर मैंने लिया कॉफी पाउडर यह देखी यह कॉफी पाउडर ले ना आप कॉफी पाउडर ले और इसकी एक चमच इसकी अंदर आप डाल ले तो सबसे पहले यह जो जम गया है मैं इसको थोड़ा सा मेल्ट करके लाती हूँ देखिए तुरंत ही जम गया अभी अभ पूरे चहरे को अच्छे से क्लीन करना है ठीक है आपके चेहरे पर मतलब मेकप नहीं होना चाहिए तो मेरे चेहरे पर कोई भी मेकप नहीं है मैं पहले से अपने मेकप को रिमूब करके और अपने चेहरे को क्लीन करके यहां पर बैठी हुई हूँ अब मुझे करना है इसका स्क्रब तो दीखिए इसक्रब करने के लिए आपको जैसे आप स्क्रब करते हो नॉर्मल तो उसी तरीके से आपको स्क्रब करना है मैं आपको दिखाती हूँ अभी थिक है तो मैं करती हूँ इस क्रफ आपको इस तरीके से करते हुए इस क्रफ करना है अपने पूरे चेहरे का कर नातकोड़ के अपने तो आप जादा से जादा दो मिनट करने बस इस जादा नहीं के ना मेरा इसक्रब हो जाता है तो आप 2 मिनट के लिए इसी तरीका से इसक्रब करें और एक चीज का धिहां रखें आप हमेशा जब इसक्रब करते हो न तो जाधा अपने हातों मतलब अपने हातों को जाधा प्रेस मत क्या करो इसकिन के ऊपर जैसे की खुट बहुत लोग बहुत जड़ा टाइट तरीके से करते हैं एक तम इस तरीके से हो जड़ा टाइट तरी तो आपको इस तरीके से कभी नहीं करना है ठीक है आपको एक दम अराम अराम से स्क्रब करना है अपने चाहरे का इससे क्या होगा आपकी इसके बिल्कुल भी डैमेज नही तो देखिए पूरे मुझे 2 मुनाट हो गए और 2 मुनाट के बाद मेरा मेरा जो इस्क्रब होके हो गया ठीक है अब आपको क्या करना है जो सेकंड इस्टेप मतला आपको बनाना एक फेसपेक और उसको अपने पूरे चेरे पे अपलाई करना है ठीक है आप उसके लिए आप जो में हमने स्क्रप किया है ना इसको आप साफ भी कर सकते हो और अगर आप चाहते हो कि इसके उपर ही आपको लगाना है तो आप इसके उपर भी लगा सकते हैं ऐसा कोई बात नहीं है मतलब इससे आपके इसके लिए कोई सैट्फेक्ट इस इसे बें डालना तो ऐड़ा सा बानी मतलब यह एक चमच के करीवर, मतलब मैंने इसमें और डाल लिए ठीक है ? अब इसमें हमें एक चीज और कॉन सी एड़ करनी है ? इसमें एड़ करना है थोड़ा सा पानी ठीक है ? और डालके इसे आप अच्छे से mix करने हैं इसी तरीके से आपको mix करने में इसे थोड़ी सी problem होगी बस क्योंकि ये एकदम सा चपक सा जाता है इस तरीके से तो आप इसे अच्छे से mix करें तो मैं इसे कर लेती हूँ mix यह देखिए मैंने इसे अच्छे से कर लिया mix और guys इसको आप एक बार ट्राय करना आप देखोगे यह है आपकी skin पर तुरंत निखार लेके आएगा ठीके आप कोई भी face pack है आप उसे यह उम्मिद मत किया करो कि इसे लगाने के बाद आपने यह बोला था तो हमारा चेरा एक कराने से आपकी lifetime के लिए छुटी हो जाती है फिर उसके बाद आपको कोई भी face pack कराना पड़ता है तभी आपके चेहरे पर glow वर करा रहता है तो वैसे ही यह tips होती है तो मैं आपको एक सिंपल सी भासा में समझा रही हूं तो वैसे ही tips होती है जैसे मैं बताती हूं उसी तर देखा ही नहीं देगा तो ठीक है तो आपको इस तरीक लगान तो देखिए अच्छा से मेरिट हो गया पूरी तरीके से अब मुझे इसको लेके पूरे चेहरे पर एक मोटी सी प्रत बनाके मतला जैसे की face pack लगाते ना उसी तरीके से लगा के आप छोड़ दे इस तरीके से अब आपको कितने time के लिए चोड़ना है अपने face के उपर तो आपको छोड़ना है कम से कम 10 minute के लिए ठीक है ज्यादा से ज्यादा 15 minute और 10 minute में काफी है 10 minute time मतला इसके लिए काफी है तो इस तरीके से लगा के आप इसे 10 minute के लिए चोड़ने और यह बहुत ही जली dry भी हो जाएगा और मैं बताती हूँ इसके मतला इसे face pack को और इस scrub को करने से आपकी skin पर और क्या क्या सुधार आएगी देखिए अगर आप इसको करते हो और आप कितने दिन में इसे कर सकते हो आप इसे हपते में दो दिन भी कर सकते हो ठीक है तो इसका ध्याम रखें और मैंने लगा दिया अब मैं इसको छोड़ देती हूँ कितने देर के लिए 10 मेट के लिए और 10 मेट के बाद मैं इसे साफ करके भी दिखाऊंगी और इसका जो last step है मैं आपको भी दिखाऊंगी कि इसके बाद आपको क्या करना है ठीक है तो मैं मि क्या लेना है मैं आपको दिखा देती हूँ बता देती हूँ आपको लेना है हल्का गुंगुना पानी तो मैंने आपे हल्का गुंगुना पानी लिया है आपको ठीक पानी यूज नहीं करना है क्योंकि इसके अंदर ऑइल भी है तो ठीक से साफ नहीं हो पाएगा इसलिए तो आप हलका गुंगुना पानी लें मैंने भी यह पर हलका गुंगुना पानी लिया है और आप मैं इसको को लेती हूं साफ यह देखिए मेरी स्किन यह देखिए कितने अच्छा सा एक गलो आया है ना चेहरे पर तो देखिए मेरे से अच्छा से साफ कर लिया है और मेरा चेहरा आप देखिए मेरी स्किन मुझे इतनी ज्यादा स्मूध और सॉफ्ट लग रही है एक दम बहुत जादा स्मूध अब आपको लेना है यही वर्जिन कोकुनट ओई ठीक है यह अभी मैं इसको बार बार करम करके यार परिशान हो गई तो आपको क्या करना है मैं आपको बता देती हूं तो आप इस तरीके से इसी में से 5 या 6 डॉप ले सकते हो इसकी और 5-6 डॉप लेकि आपको इसी को अपने चेहरे पर अच्छा से लगा लेना मतला मसाज करके आपको छोड़ देनी इसी से ठीक है यह है आपका इसका लाश्ट स्टेप और इसी से आप देखोगे आपकी इसकिन पर बहुत ही अच्छा एक प इस तरीके से टच करोगे ना एक डम सॉफ लगेगी जैसे कि अपने कोई फेसल कराए उसी तरीके से तो आप देखी मेरा चेहरा और मुझे टच करने में बहुत ज़्यादा सॉफ्ट मेरी स्किन लग रही है ठीक है तो मैंने आपको यह बता दिये आपको यही इस्टेफ फ है तो मेरी वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुर ना बुलना ऐसे वीडियो के साथ फिर मुलाकात होगी बाबाए टेक क्यार लव यू